Hello everyone, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है Culture media. तो Culture media क्या होता है? Culture media is a liquid और सॉलिड सब्सटेंस। Culture media क्या है? एक लिक्विड या फिर एक सॉलिड प्रकार का क्या है, एक सब्सटेंस है जिससे हम क्या करते हैं, इसका यूज़ हम ऑर्गेनिज्म को, कोई भी पैथोजन हो गया, बैक्टीरिया हो गया, उसको ग्रो करवाने के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, Culture media का यूज़ करते हैं। किससे, यानी कि culture media is a liquid और solid substance required to grow the organism from infected material to identify the causative agent. ठीक है, यानी कि कोई सा भी ऐसा इन्फेक्टेड मटेरियल है, जैसे कि स्टूल हो गया, स्टूल में हमको आइडेंटिफाई करना है, बैक्टीरिया को आइडेंटिफाई करना है, तो हम कैसे उसको आइडेंटिफाई करेंगे, क्योंकि वो क्या है, इन्फेक्टेड मटेरियल है। इन्फेक्टेड मटेरियल यानी कि अगर उसमें बैक्टीरिया कोई भी पैथोजन प्रेजेंट है तो उसमें हम उसको ग्रो करवा के देखते हैं कि ये किस प्रकार का बैक्टीरिया है या किस प्रकार का पैथोजन है। ठीक है, तो क्या है, ये एक लिक्विड या फिर सॉलिड प्रकार का Culture media जो है एक सब्सटेंस है जो कि रिक्वायर होता है ग्रो द ऑर्गेनिज्म, यानी कि बैक्टीरिया की ग्रो, बैक्टीरिया को ग्रो करवाने के लिए, ठीक है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक को आइडेंटिफाई करने के लिए हम Culture media का यूज़ करते हैं। फ्रॉम इन्फेक्टेड मटेरियल, कोई भी infected material to the identify causative agent. ठीक है, कोएजेटिव एजेंट यानी कि कोई भी पैथोजन हो गया, बैक्टीरिया होगा, उसको इन्फेक्टेड मटेरियल में आइडेंटिफाई करने के लिए हम Culture media का यूज़ करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर है Culture media क्या होता है, इसका इंट्रोडक्शन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखते हैं कंस्टिट्यूट्स ऑफ Culture media, यानी कि Culture media जो होता है उसमें क्या-क्या प्रेजेंट होता है। फर्स्ट वन हम देखते हैं वाटर, सोर्स ऑफ हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, यानी कि Culture media में वाटर प्रेजेंट होता है जो कि सोर्स होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है, किस प्रोवाइड करता है किसको, Culture media को, जो कि उस बैक्टीरिया को या ऑर्गेनिज्म को प्रोवाइड करता है। इलेक्ट्रोलाइट, इलेक्ट्रोलाइट में सोडियम क्लोराइड प्रेजेंट होता है which maintain life of organism. ठीक है, यानी कि इसमें इलेक्ट्रोलाइट भी प्रेजेंट होता है, इलेक्ट्रोलाइट में सोडियम क्लोराइड प्रेजेंट होता है जो कि उस ऑर्गेनिज्म की, जो भी ऑर्गेनिज्म उसमें सर्वाइव कर रहा है, ग्रो कर रहा है, उसकी लाइफ को क्या करके रखता है, मेंटेन करके रखता है। पेप्टोन, पेप्टोन इसमें प्रेजेंट होता है जो कि complex mixture of partially digested protein obtain from heart muscles, casein और फाइब्रिन, यानी कि पेप्टोन प्रेजेंट होता है जो कि कहाँ से मिलता है हमको, पेप्टोन जो होता है एक तरह का कॉम्प्लेक्स मिक्सचर होता है किसका, पार्शियली डाइजेस्टेड प्रोटीन का। ठीक है, जो कि हमें कहाँ से प्राप्त होता है, हार्ट मसल से, कैसीन से और फिब्रिन से। क्लियर है।
कंटेन इस पेप्टोन में क्या क्या प्रेजेंट होता है? एमिनो एसिड प्रेजेंट होता है जो कि न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करते हैं, यानी कि उस बैक्टीरिया को ग्रो होने के लिए उसको न्यूट्रिशन की ज़रूरत होगी, तो ये सारे इंग्रेडिएंट्स जो है उसको क्या करते हैं, एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, जिससे कि वो ग्रो हो सके और विजिबल हो सके और, और हम उसे आइडेंटिफाई कर सकें। तो एमिनो एसिड प्रेजेंट होता है, पॉलीपेप्टाइड प्रेजेंट होता है, मिनरल ग्रोथ फैक्टर प्रेजेंट होता है। ग्रोथ फैक्टर यानी कि उसको ग्रोथ को इंक्रीज करते हैं। निकोटिनिक ग्रोथ फैक्टर में कौन कौन से प्रेजेंट होते हैं, तो निकोटिनिक एसिड और राइबोफ्लेविन, ठीक है, इनका इंपॉर्टेंट रोल होता है ग्रोथ फैक्टर के लिए। और मीट एक्सट्रैक्ट में प्रेजेंट होता है, तो मीट एक्सट्रैक्ट प्रेजेंट होता है prepare from highly concentrated meat stock contain inorganic salt और carbohydrate. Meat stock, meat extract भी प्रेजेंट होता है, जो कि हम इसको कहाँ से प्रिपेयर करते हैं, मीट स्टॉक से, जो कि हाईली कंसंट्रेटेड होता है और उसमें इनऑर्गेनिक साल्ट भी प्रेजेंट होते हैं, कार्बोहाइड्रेट भी प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद ब्लड और सीरम, ब्लड और सीरम का यूज़ भी हम करते हैं Culture media में, तो ये इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है इनरिच्ड मीडिया। अब इनरिच्ड मीडिया क्या होते हैं, जब हम Culture media के टाइप्स आगे पढ़ेंगे तो उसमें आपको बताया जाएगा कि Culture media के टाइप्स में फर्स्ट होता है इनरिच्ड मीडिया, तो इसके बारे में डिटेल हम आगे पढ़ेंगे। उसके बाद देन बात करते हैं अगार की, ठीक है। तो अगार क्या होता है, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट रोल होता है Culture media में अगार का। तो used for solidify the culture media, ठीक है। अगार जो है वो कोई न्यूट्रिशन प्रोवाइड नहीं करता है, ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, सॉलिडिफाई, यानी कि जो Culture media है उसको सॉलिड बनाता है, ठीक है। सॉलिड और लिक्विड, मैंने अभी बताया कि Culture media जो है वो सॉलिड होता है और लिक्विड भी होता है। तो वो सॉलिड किसके कारण होता है, अगार के कारण होता है, और लिक्विड किसके कारण होता है ये भी मैं अभी बताऊंगी। तो पहले बात कर रहे हैं हम किसके, सॉलिड की, ठीक है। तो अगार क्या है, एक प्रकार का सॉलिड सब्सटेंस है जो कि Culture media को क्या करता है, सॉलिडिफाई करता है। सोर्स यानी कि इसको हम कहाँ से प्रिपेयर करते हैं, तो prepare from cell wall of seaweeds available in powder form, यानी कि इसको हम कहाँ से प्रिपेयर करते हैं, सीवेड्स की सेल वाल से। समुद्र में जो एल्गाई पाई जाती है ग्रीन ग्रीन कलर की, तो उसके सेल वाल से हम क्या करते हैं, इसको प्राप्त करते हैं और ये एक पाउडर फॉर्म में होता है, ठीक है। उसके बाद प्रिपरेशन, इसको कैसे प्रिपेयर किया जाता है, तो it melt at 98 degree Celsius, यानी कि जब हम इसको मेल्ट करेंगे 98 डिग्री सेल्सियस पे, सॉरी 98 डिग्री सेल्सियस पे रखेंगे तो यह मेल्ट हो जाएगा, और जब इसको 42 डिग्री सेल्सियस पर प्रिपेयर करेंगे तो यह सॉलिडिफाई में अपने को अवेलेबल होगा, ओके। उसके बाद कंसंट्रेशन इसकी बात करें तो कंसंट्रेशन इसकी सॉलिड कब बनेगी और सेमी सॉलिड कब बनेगी, ठीक है। अगर हम सॉलिड बना रहे हैं तो हमें अगार की कंसंट्रेशन कितनी लेनी है, वन टू टू परसेंट, और अगर सेमी सॉलिड हम बना रहे हैं तो 0.5% जो है हमें अगार यूज़ करना है, क्लियर है। सॉलिड के लिए वन टू टू परसेंट और सेमी सॉलिड के लिए 0.5% यूज़ करना है, ठीक है। मैंने अभी बताया आपको कि agar does not provide any nutrition to the bacteria but act as a solidify agent only, ठीक है। यानी कि ये अगार जो होता है बैक्टीरिया को कोई न्यूट्रिशन प्रोवाइड नहीं करता है, ओनली इसका यूज़ जो है Culture media को सॉलिड बनाने के लिए यानी कि सॉलिडिफाई बनाने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो इसके कंस्टिट्यूट और इंट्रोडक्शन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम Culture media के टाइप्स के बारे में पढ़ते हैं। बात करते हैं टाइप्स ऑफ मीडिया। ठीक है, यानी कि Culture media जो है वो कितने टाइप्स का होता है। तो अगर इसकी बात करें बेस्ड ऑन फिजिकल स्टेट पे, यानी कि अगर इसके फिजिकल स्टेट को हम देखें तो Culture media जो है वो तीन टाइप्स का होता है। एक तो होता है liquid media, semi solid media और सॉलिड मीडिया। ठीक है, मैंने अभी आपको बताया कि सॉलिड मीडिया जो है वो अगार की कंसंट्रेशन अगर हम ज़्यादा लेंगे तो वो सॉलिड हो जाएगा, अगार की कंसंट्रेशन को हम कम कर देंगे तो सेमी सॉलिड हो जाएगा, और अगार की कंसंट्रेशन अगर हम अगर हम बिल्कुल भी नहीं ले रहे हैं, इसमें हमको क्या लेना है लिक्विड मीडिया में, ये भी हम डिटेल में आप पढ़ेंगे, तो वो क्या हो जाएगा, लिक्विड मीडिया हो जाएगा। ठीक है, अगर इसके न्यूट्रिशनल फैक्टर की बात करें कि यानी कि बैक्टीरिया को ग्रो करवाने के लिए कौन कौन से न्यूट्रिशन की ज़रूरत होगी, कौन से न्यूट्रिशन Culture media की ज़रूरत होगी, तो उसमें हम बात करेंगे सबसे पहले सिंपल मीडिया की। इन सब के बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे, बस मैं आपको ये बता रही हूँ कि मीडिया जो है वो Culture media कितने टाइप्स का होता है। ठीक है, सिंपल मीडिया होता है, कॉम्प्लेक्स मीडिया होता है। अब कॉम्प्लेक्स मीडिया में भी ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं इसके, enriched media, enrichment media, selective media, differential media और ट्रांसपोर्ट मीडिया। ठीक है, क्लियर है। अब बात करते हैं presence and absence of oxygen, यानी कि कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो कि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ग्रो करते हैं और कुछ बैक्टीरिया जो है वो एब्सेंस में, यानी कि ऑक्सीजन के एब्सेंस में ग्रो करते हैं। तो जो बैक्टीरिया ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ग्रो करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, एरोबिक मीडिया। और जो बैक्टीरिया यानी कि या पैथोजन या ऑर्गेनिज्म जो है ऑक्सीजन की एब्सेंस में ग्रो करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, एनारोबिक मीडिया। अब हम इन सब के बारे में एक एक करके डिटेल में पढ़ लेते हैं। फर्स्ट वन बात करते हैं सॉलिड मीडिया की। तो सॉलिड मीडिया क्या होता है, मैंने अभी आपको बताया कि अगार की क्वांटिटी जो है हम उसमें अगर अगर अगार यूज़ करते हैं, मतलब क्वांटिटी उसकी वन टू टू परसेंट के लगभग, ठीक है, तो वन टू टू परसेंट के लगभग अगर हमने अगार यूज़ किया है तो वो क्या करता है, उस Culture media को सॉलिडिफाई बनाता है। तो उसमें कौन कौन सा अगार हम यूज़ करते हैं, अगर अगार को यूज़ करेंगे न्यूट्रिएंट ब्रोथ में तो वो क्या बन जाएगा, nutrient agar, blood agar. Blood agar यानी कि अगार में हम क्या मिला देंगे, ब्लड मिला देंगे। ठीक है, तो न्यूट्रिएंट अगार जो होता है वो सेमी ट्रांसपेरेंट होता है एंड पेल येलो होता है। ब्लड अगार जो होता है वो ब्राइट रेड कलर का होता है। मेकोंके अगार जो होता है वो ट्रांसपेरेंट होता है और पिंक रेड होता है। ठीक है, लिक्विड मीडिया, लिक्विड मीडिया की बात करें हम तो ग्लूकोज ब्रोथ या फिर पेप्टोन वाटर, ये सब कंस्टिट्यूट मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। जब वाटर, इलेक्ट्रोलाइट, पेप्टोन, ये सब हमने अभी देखा था कि ये सारी चीज़ें जो है इस Culture media में आपको मिलेगी। तो ग्लूकोज ब्रोथ जो होता है वो येलोइश कलर का होता है। ग्लूकोज ब्रोथ यानी कि ब्रोथ जितना भी वो क्या है, लिक्विड है, और अगार यूज करिया मतलब कि वो सॉलिड है। ठीक है, पेप्टोन वाटर इज कलरलेस, यानी कि पेप्टोन वाटर जो होता है वो भी क्या है, एक लिक्विड मीडिया है और वो कलरलेस होता है। और ग्लूकोज ब्रोथ येलो कलर का होता है, वो एक लिक्विड मीडिया है।
सेमी सॉलिड क्या होता है ये मैंने आपको बता ही दिया है कि अगार की क्वांटिटी अगर आप 0.5% अगर लेते हो तो वो क्या बन जाएगा, सेमी सॉलिड हो जाएगा। अगर ज़्यादा क्वांटिटी उसकी यूज़ कर रहे हो तो वो सॉलिड बन जाएगा, अगर उसकी क्वांटिटी आपने कम कर दी है 0.5 से भी कम या 0.5% के लगभग ली है तो वो सेमी सॉलिड हो जाएगा। फर्स्ट वन हमने बात करी थी Culture media के टाइप में बेस्ड ऑन न्यूट्रिशनल फैक्ट, ठीक है। तो न्यूट्रिशनल के बेस पे अगर हम देखेंगे तो फर्स्ट वन देखा था हमने सिंपल मीडिया। तो सिंपल मीडिया नाम से समझ में आ रहा है कि सिंपल यानी कि हमने इसमें कोई एडिशनल न्यूट्रिएंट जो है वो, सॉरी एडिशनल मीडिया जो है वो यूज नहीं किया है। तो दे कंटेन मिनिमम इंग्रेडिएंट्स यानी कि बहुत कम इंग्रेडिएंट्स इसमें होते हैं और they support the growth of non fastidious bacteria. और ये क्या करता है, सपोर्ट प्रोवाइड करता है किसको, growth of non fastidious, non fastidious bacteria की ग्रोथ को सपोर्ट करते हैं। नॉन फास्टिडियस बैक्टीरिया क्या होता है, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जिनको एडिशनल न्यूट्रिएंट की जरूरत नहीं होती है, यानी कि जिनके ग्रो होने के लिए एडिशनल न्यूट्रिएंट की जरूरत नहीं होती है, नॉन फास्टिडियस बैक्टीरिया कहलाते हैं। और जो बैक्टीरिया जिनको एडिशनल न्यूट्रिएंट यानी कि एडिशनल न्यूट्रिएंट लेने के लिए हम क्या करेंगे, उसमें एडिशनल जो उसको ग्रोथ के लिए न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर सके ऐसा मीडिया का यूज करेंगे तो उसे हम क्या कहेंगे, फास्टिडियस बैक्टीरिया, ठीक है। तो नॉन फास्टिडियस बैक्टीरिया के लिए हम सिंपल मीडिया का यूज करते हैं जिसमें कि मिनिमम इंग्रेडिएंट्स होते हैं। कौन कौन से एग्जांपल है सिंपल मीडिया के, तो पेप्टोन वाटर। पेप्टोन वाटर कैसे बनेगा, उसमें हम पेप्टोन लेंगे, सोडियम क्लोराइड प्लस वाटर, ठीक है। तो पेप्टोन, सोडियम क्लोराइड और वाटर अगर मिक्स करेंगे तो क्या बन जाएगा, पेप्टोन वाटर, ठीक है। ये एक तरीका क्या, एक तरीका का क्या है, लिक्विड मीडिया है। ये रहा लिक्विड मीडिया, मैंने आपको अभी बताया peptone water is a colourless and liquid, liquid media. तो पेप्टोन वाटर क्या है, लिक्विड मीडिया। उसके बाद न्यूट्रिएंट ब्रोथ, न्यूट्रिएंट ब्रोथ भी क्या है, न्यूट्रिएंट ब्रोथ में हमने क्या क्या लिया, peptone water plus meat extract, कितना लिया, 1%। तो क्या बन जाएगा हमारा न्यूट्रिएंट ब्रोथ। उसी प्रकार ग्लूकोज ब्रोथ बनाएंगे तो ग्लूकोज ब्रोथ में हम न्यूट्रिएंट ब्रोथ प्लस ग्लूकोज मिला लेंगे 0.5%, तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ग्लूकोज ब्रोथ। क्लियर है। पेप्टोन वाटर में हमने पेप्टोन, सोडियम क्लोराइड और वाटर लिया, पेप्टोन वाटर बन गया। फिर हमने उसी पेप्टोन वाटर में मीट एक्सट्रैक्ट मिला दिया तो क्या बन गया, न्यूट्रिएंट ब्रोथ। और उसी न्यूट्रिएंट ब्रोथ में हमने ग्लूकोज मिला दिया तो क्या बन गया, ग्लूकोज ब्रोथ। क्लियर है। अब हमारे पास क्या है, न्यूट्रिएंट ब्रोथ प्रेजेंट है, तो उस न्यूट्रिएंट ब्रोथ में हमने वापस से 2% अगर अगार मिला, अगार मिला दिया तो न्यूट्रिएंट अगार बन जाएगा, ठीक है। न्यूट्रिएंट ब्रोथ में हमने 2% अगार मिलाया तो क्या बन गया, न्यूट्रिएंट अगार। ये सब एग्जाम्पल है किसके, सिंपल मीडिया के, ठीक है, जो कि नॉन फास्टिडियस बैक्टीरिया के लिए यूज किए जाते हैं। नेक्स्ट बात करें हम कॉम्प्लेक्स मीडिया की, तो नाम समझ में आ रहा है कॉम्प्लेक्स, वो था सिंपल यानी कि उसमें कोई इंग्रेडिएंट नहीं है, एडिशनल न्यूट्रिएंट नहीं है। इसमें कॉम्प्लेक्स मीडिया यानी कि हम इसमें एडिशनल न्यूट्रिएंट का यूज कर रहे हैं, और किसके लिए कर रहे हैं, फास्टिडियस बैक्टीरिया। मैंने अभी बताया आपको कि नॉन फास्टिडियस यानी कि इनको कोई एडिशनल न्यूट्रिएंट की जरूरत नहीं है, और कॉम्प्लेक्स मीडिया हम किसके लिए यूज करते हैं, फास्टिडियस बैक्टीरिया को, जिनकी ग्रो करवाने के लिए हमें एडिशनल न्यूट्रिएंट की जरूरत होती है। कॉम्प्लेक्स मीडिया या फिर जिसे स्पेशल मीडिया भी कहते हैं, इसमें फर्स्ट वन हमने इसका टाइप्स देखा था, उसमें था enriched media. Enriched media when basal media is added with additional nutrients such as blood, serum और एग।
ठीक है, यानी कि when basal media, यानी कि बेसल मीडिया यानी कि सिंपल मीडिया, सिंपल मीडिया में हमने कोई एडिशनल न्यूट्रिएंट अगर मिला दिया तो वो हमारा क्या होगा, इनरिच्ड मीडिया। जैसे कि ब्लड मिला दिया, सीरम मिला दिया, एग मिला दिया, ठीक है। तो जो हमारा बेसल मीडिया है उस बेसल मीडिया यानी कि सिंपल मीडिया के अंदर हमने कोई एडिशनल न्यूट्रिएंट अगर मिला दिया तो ये क्या हो जाएगा हमारा इनरिच्ड मीडिया। एग्जाम्पल जैसे कि ब्लड अगार, ब्लड अगार कैसे बना, न्यूट्रिएंट अगार, और न्यूट्रिएंट अगार क्या है, एक प्रकार का सिंपल मीडिया है जो कि न्यूट्रिएंट ब्रोथ और अगार से मिलकर बना हुआ है। तो इस न्यूट्रिएंट अगार में हमने ब्लड मिला दिया तो ये हमारा क्या बन जाएगा, ब्लड अगार। और इसको किसके लिए यूज किया जाता है, एग्जाम्पल जैसे कि स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया, ठीक है। चॉकलेट अगार, अब चॉकलेट अगार को हम कैसे बनाएंगे, जो हमने ब्लड अगार बनाया है इसको अगर हम हीट करेंगे, जो हमने ब्लड अगार बनाया है इसको अगर हम हीट करेंगे तो क्या बन जाएगा, चॉकलेट अगार। किसके लिए यूज करते हैं, एग्जाम्पल जैसे कि नाइजेरिया, जैसे कि हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा। नेक्स्ट है लोफर सीरम स्लॉप। सीरम स्लॉप अभी हमने देखा कि जैसे कि ब्लड सीरम, ब्लड हमने यूज कर लिया तो सीरम का यूज कर सकते हैं, यानी कि ये जो न्यूट्रिएंट अगार हमारा है इसमें हमने क्या मिला दिया, सीरम मिला दिया, तो क्या बन जाएगा हमारा लॉफलर सीरम स्लॉप, ठीक है। इसको हम किसके लिए यूज करते हैं, कोरिनोबैक्टीरिया डिप्थीरिया। ये point of view main exam के लिए भी इंपॉर्टेंट है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए भी। कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जैसे कि ऐसे पूछ लिया जाता है कि इनरिच्ड मीडिया का एग्जाम्पल बताओ, या फिर ब्लड अगार किसके लिए यूज़ किया जाता है, चॉकलेट अगार किसके लिए यूज़ किया जाता है, पर्टिकुलर बैक्टीरिया का नाम दे देंगे कि इसके लिए हम कौन से अगार का यूज़ करते हैं, कौन से इनरिच्ड मीडिया में कौन सा मीडिया यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से पूछा जाता है, या फिर मेन एग्जाम में भी दो नंबर में या पाँच नंबर में इसे पूछ लिया जाता है। दो नंबर में जैसे कि इनरिच्ड मीडिया दे दिया, पाँच नंबर का दिया है तो पूरा Culture media दे दिया, ठीक है, इस प्रकार से पूछा जाता है। बट इसका एक ना एक क्वेश्चन तो है हर एग्जाम में आता ही है। क्लियर है। तो ये हमारा कॉम्प्लेक्स मीडिया में फर्स्ट हमने पढ़ा इनरिच्ड मीडिया। अब हम बात करते हैं इनरिचमेंट मीडिया की। नाउ अब हम बात करते हैं इनरिचमेंट मीडिया। तो इनरिचमेंट मीडिया क्या है, अभी हमने पढ़ा इससे पहले इनरिच्ड मीडिया और ये है इनरिचमेंट मीडिया। तो इनरिचमेंट मीडिया जो है वो एक लिक्विड मीडिया है जो कि क्या करता है, increase growth of particular species. Growth of particular species मतलब कि बहुत सारे ऐसे नॉर्मल फ्लोरा भी प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि हमारी बॉडी में ऐसे बैक्टीरिया या ऐसे पैथोजन भी प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए हार्मलेस होते हैं, यानी कि हमारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं बट हमारी बॉडी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार के बैक्टीरिया भी हमारी बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। तो जैसे कि इकोलाई है, ठीक है, तो इकोलाई क्या है, नॉर्मल फ्लोरा है, वो नॉर्मल हमारे इंटेस्टाइन में प्रेजेंट होता है इकोलाई। और ये क्या करता है, ग्रोथ ऑफ पर्टिकुलर स्पीसीज को इंक्रीज करता है। जैसे कि एग्जांपल हम बात कर रहे हैं स्टूल की या फीसेस की, तो फीसेस में से हमको पॉजिटिव एजेंट को क्या करना है, आइडेंटिफाई करना है। तो कैसे करेंगे, तो मतलब कि ये कॉम्पिटिटर जो है उसका कॉम्पिटिटर कौन, इकोलाई, यानी कि स्टूल में इकोलाई भी प्रेजेंट है और एक ऐसा बैक्टीरिया भी प्रेजेंट है जो कि हमारी बॉडी के लिए क्या है, हार्मफुल है, ठीक है, यानी कि हमारी बॉडी को हार्म कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है, ऐसा बैक्टीरिया भी प्रेजेंट है और इकोलाई भी प्रेजेंट है।
तो ये इनरिचमेंट मीडिया क्या करेगा कि उस नॉर्मल फ्लोरा बैक्टीरिया यानी कि इकोलाई जो है उसको क्या करेगा, उसको रेड्यूस करेगा और इंक्रीज करेगा ग्रोथ की, किसकी, जैसे कि एग्जांपल हमने बात करें साल्मोनेला की, ठीक है, साल्मोनेला की बात कर रहे हैं। स्टूल के में हम Culture media में आइडेंटिफाई कर रहे हैं कि को, किसी कॉजेटिव एजेंट को, तो इकोलाई की ग्रोथ को क्या करेगा, रेड्यूस करेगा और पर्टिकुलर स्पीसीज जिसे हम आइडेंटिफाई करना है, जैसे साल्मोनेला हो गया तो उसको क्या करेगा, उसकी ग्रोथ को इंक्रीज करेगा, ठीक है। तो इनरिचमेंट मीडिया ये आपको समझ में आएगा, which increase growth of particular species, ठीक है, किसी पर्टिकुलर स्पीसीज जिसके हमने यूज़ किया, जिसके लिए हमने Culture media यूज़ किया है, उसकी ग्रोथ क्या को क्या करेगा, हाँ इंक्रीज करेगा और इनहिबिट करेगा इट्स कॉम्पिटिटर, और उसका जो कॉम्पिटिटर है उसको क्या करेगा, इनहिबिट करेगा। इसका किसके लिए यूज़ किया जाता है, use for isolation of pathogen such as stool और स्पूटम, ठीक है। एग्जाम्पल कौन कौन से हैं इसका, जैसे टेट्राथियोनेट ब्रोथ, ये क्या है, एक लिक्विड मीडिया है, जैसे न्यूट्रिएंट ब्रोथ, ग्लूकोज ब्रोथ, ये सब लिक्विड मीडिया है। तो टेट्राथियोनेट ब्रोथ हम किसके लिए यूज करते हैं, साल्मोनेला के लिए। सेलेनाइट एफ ब्रोथ शिगेला के लिए। ग्राम नेगेटिव ब्रोथ हम यूज कर रहे हैं साल्मोनेला और शिगेला दोनों के लिए, ठीक है। ग्राम नेगेटिव ब्रोथ तो ये किससे कंटेन होता है, डीऑक्सीकोलेट एंड सिट्रेट साल्ट, ठीक है, ये दोनों न्यूट्रिएंट जो है इसमें प्रेजेंट होते हैं ग्राम नेगेटिव ग्रोथ में। तो ये क्या करते हैं, जो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है उनको क्या करता है, उनकी ग्रोथ को इनहिबिट करता है, और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया जो है उनकी ग्रोथ को क्या करता है, इंक्रीज करता है, बढ़ा देता है, ठीक है। उसके बाद है अगला है एल्केलाइन पेप्टोन वाटर, ये भी एक तरह का लिक्विड मीडिया है, ये यूज किया जाता है किसके लिए, विब्रियो कोलेरा के लिए। तो यह है इनरिचमेंट मीडिया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं सिलेक्टिव मीडिया की। नाम से समझ में आ रहा है सिलेक्टिव, यानी कि पर्टिकुलर स्पीसीज को सिलेक्ट करना। तो बोथ आर प्रिंसिपल सेम, यानी कि इनरिचमेंट मीडिया और सिलेक्टिव मीडिया दोनों का प्रिंसिपल जो है वो सेम है, जो अभी मैंने बताया कि जैसे कि पर्टिकुलर स्पीसीज को क्या करता है, उसकी ग्रोथ को इंक्रीज करता है और उसके कॉम्पिटिटर को क्या करता है, रिड्यूस कर देता है उसकी ग्रोथ को। तो सेम प्रिंसिपल वो सिलेक्टिव मीडिया का है, बट डिफरेंस ये है कि इनरिचमेंट मीडिया जो है वो लिक्विड मीडिया है और सिलेक्टिव मीडिया जो है वो क्या है, सॉलिड मीडिया है। क्लियर है? Enrichment media and selective media both are same principle but they are solid media. वही है जो मैंने अभी आपको बताया। एग्जाम्पल की बात करते हैं तो Lowenstein Jensen medium, LG medium के बारे में आपने सुना ही होगा, जो कि हम यूज करते हैं किसके लिए, माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस के लिए। Thiosulphate citrate bile salt sucrose जो कि हम विब्रियो स्पीसीज के लिए यूज करते हैं, ठीक है। डीऑक्सीकोलेट सिट्रेट अगार डीसीए जिसे हम कहते हैं वो हम साल्मोनेला और शिगिला दोनों के लिए यूज करते हैं। और जाइलोज लाइसिन डीऑक्सीकोलेट जिसे हम ZLD भी कहते हैं, ZLD भी कहते हैं, ठीक है, वो भी हम साल्मोनेला और शिगेला दोनों के लिए यूज करते हैं, ठीक है। तो सिलेक्टिव मीडिया और इनरिचमेंट मीडिया भी हो गया हमारा। लास्ट बचा है हमारा ट्रांसपोर्ट मीडिया और डिफरेंशियल मीडिया। तो बात करते हैं हम किसकी, ट्रांसपोर्ट मीडिया की।
तो ट्रांसपोर्ट मीडिया क्या है? They are used for transport the specimen. नाम से समझ में आ रहा है कि ट्रांसपोर्टेशन करना है किसी स्पेसिमेन का, एक लेबोरेटरी से दूसरी लेबोरेटरी पे भेजना है या फिर जहाँ पे आपने कलेक्शन किया है वहाँ से आपको लैब में भेजना है, ठीक है। तो they are used for transport the specimen, यानी कि स्पेसिमेन को ट्रांसपोर्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। आपको जैसे कोई 20-50 किलोमीटर भेजना है तो अगर आप उसको स्पेसिमेन को यहाँ रखोगे तो वो बैक्टीरिया क्या है, मल्टीप्लाई होने लग जाएंगे उसी के अंदर, या फिर वो, अ, जो है आपका स्पेसिमेन है वो ख़राब होने लग जाएगा। तो उसको अगर दूर भेजना है, ट्रांसपोर्ट करना है, तो उसके लिए हम भी मीडिया यूज़ करते हैं ताकि वो, अ, जो बैक्टीरिया है, पैथोजन है, वो क्या कर सके, अ, मल्टीप्लाई नहीं हो और ओनली रिमेन वायबल, यानी कि वायबल रहे और मल्टीप्लाई नहीं हो, ठीक है। तो use transport the specimen in this media, bacteria not multiply and only remain viable. When delay transporting the specimen from site of collection to the laboratory, यानी कि वही बात की, या फिर जब, अ, ट्रांसपोर्टेशन में डिले हो रहा है, ज़्यादा टाइम लग रहा है, दूर भेजना है, तो उसके लिए भी हम ट्रांसपोर्ट मीडिया का यूज़ करते हैं। एग्जाम्पल किसके लिए, जैसे कि स्ट्रेचर्स मीडिया जो है वो गोनोकोकाई के लिए यूज़ किया जाता है, बफर्ड ग्लिसरॉल सलाइन जो है वो एंटेरिक बेसिलाई के लिए यूज़ किया जाता है, एमीज मीडिया जो है वो नाइजीरिया के लिए यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है डिफरेंशियल मीडिया। डिफरेंशियल मीडिया नाम से समझ में आ रहा है कि उसको डिफरेंट करता है, डिफरेंट कैरेक्टरिस्टिक उसके बताता है एक ही स्पेसीज के। जैसे कि they media differentiate between two groups of bacteria by using an indicator, ठीक है। ये जो डिफरेंशियल मीडिया है इसमें हम क्या यूज करते हैं, एक इंडिकेटर यूज करता है। इंडिकेटर यानी कि वो इंडिकेट करता है कि हाँ ये वाला बैक्टीरिया जो है वो इस प्रकार का है। तो दे मीडिया क्या करता है, डिफरेंशिएट करता है बिटवीन टू ग्रुप्स, दो ग्रुप वाले, यानी कि जैसे कि कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो लैक्टोज फर्मेंटेशन होते हैं और कुछ बैक्टीरिया जो है वो नॉन लैक्टोज फर्मेंटेड होते हैं, ठीक है। तो जैसे कि इसमें एग्जांपल की बात करें तो मेकोंके अगार, तो मेकोंके अगार इसमें हम यूज करते हैं डिफरेंशियल मीडिया में, जिसे कि हम इंडिकेटर मीडिया भी कहते हैं, तो नॉन एज इंडिकेटर मीडिया, ठीक है, क्लियर है, indicator media and differentiate between lactose fermentase and non lactose fermenter, यानी कि ये दो ग्रुप को, बिटवीन दो ग्रुप को डिफरेंशिएट कर रहा है, जैसे कि लैक्टोज फर्मेंटेड और नॉन लैक्टोज फर्मेंटेड, यानी कि दो बैक्टीरिया है कोई, एक बैक्टीरिया है कोई जो कि, अ, एक बैक्टीरिया लैक्टोज का फर्मेंटेड करता है और एक बैक्टीरिया जो है वो नॉन लैक्टोज फर्मेंटेड है। तो एक ही ग्रुप के हैं बट वो एक लैक्टोज फर्मेंटेड है और एक नॉन लैक्टोज फर्मेंटेड है, तो उसको डिफरेंशिएट करता है, जिसमें कि लैक्टोज फर्मेंटेड जो होता है वो पिंक कलर का शो होता है और नॉन लैक्टोज फर्मेंटेड जो होते हैं वो कलरलेस दिखाई देता है। तो इससे हम डिफरेंशिएट कर सकते हैं कि हाँ ये बैक्टीरिया जो है वो लैक्टोज फर्मेंटर है और ये नॉन लैक्टोज फर्मेंटर है।
कंपोजिशन मैकोंकी अगार में क्या क्या होती है, तो इसमें लैक्टोज प्रेजेंट होता है, पेप्टोन प्रेजेंट होता है, अगार का यूज़ कर रहे हैं तो सॉलिड मीडिया है, न्यूट्रल रेड यूज़ करते हैं जो कि एक तरह का इंडिकेटर है, और टेरोकोलेट भी यूज़ करते हैं। उसके बाद मैकोंकी अगार की तरह ब्लड अगार इसमें यूज़ करते हैं जो कि डिफरेंशिएट करता है कि हीमोलाइट और नॉन हीमोलाइट बैक्टीरिया को, ठीक है, ये हीमोलाइट और नॉन हीमोलाइट बैक्टीरिया को। जिस प्रकार इसमें था कि कुछ बैक्टीरिया लैक्टोज का फर्मेंटेशन करते हैं, इसी प्रकार कुछ बैक्टीरिया जो है वो हीमोलाइटिक होते हैं और कुछ बैक्टीरिया जो है वो नॉन हीमोलाइटिक होते हैं। तो ये एक ही ग्रुप के बैक्टीरिया में दोनों में डिफरेंशिएट का सिग्नेचर साइन जो है वो देता है, आइडेंटिफाई करते हैं हम इसमें। तो आई होप आपको ये Culture media अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएंगे, तो please join Telegram. Thank you.